सरकार तो राम मंदिर बना रही है, तो रविदास आश्रम अभी ऐसा क्यों पड़ा हुआ है?
जी। इसलिए कि हम लोग में अभी बहुत कमज़ोरी है।
हाँ।
राम जो है कि नहीं सबके हैं, लेकिन रविदास केवल हम लोग का है, इसलिए हम लोग का विकास नहीं हो रहा है।
हम्म, हम्म,
मैं कहूँ तो बनारस के बाद अगर बिहार में सबसे कोई बड़ा आश्रम अगर ज़मीन है तो वो nahasi आश्रम का है।
हम्म, हम्म,
तो मैं चाहूँगा देश और दुनिया से आपके चैनल के माध्यम से इस आश्रम पर भी कुछ ध्यान दिया जाए और इस आश्रम के भी विकास में आगे की कार्रवाई के लिए सहयोग राशि दी।
हम्म, हाँ।
पेड़ के सामने से यहाँ तक एकदम पूरा आश्रम का ही ज़मीन है।
हाँ।
फिर इसके बगल में है, उधर भी आश्रम का ही ज़मीन है।
हम्म, हाँ हाँ। आ इधर?
इधर वो वाला तो नहीं है, ये वाला जितना है आर के पास से एकदम सीधा वहाँ तक है पेड़ के पास।
हम्म,
फिर उधर दो टोपनी माने दस कट्ठा उधर है।
हम्म, अच्छा अच्छा। मैं टोटल
फिर टोटल माने दस बीघा है। हम लोग का विधायक प्रभुनाथ जी बने, शिवेश राम बने, ए, मनोज मंजिल बने, तीनों लोग आए, लेकिन कुछ वादा कर कर के चले गए।
हम्म, सिर्फ वादा।
फिर ये बीजेपी का वो जनक चमार जी आए, वो भी यहाँ बोल के गए कि हम चौदह लाख रुपया देंगे मंदिर बनाने के लिए, अगर ज़्यादा इसके लिए रकम चाहिए तो ट्रस्ट आप लोग कराइए।
हाँ हाँ। हम्म,
खेत से आमदनी हो रहा है, वही मठ आश्रम में लगाया जा रहा है, कुछ चंदा चुटकी से लगाया जा रहा है।
हम्म, माने खेत से आमदनी हो रहा है, इसका मतलब?
वही जैसे खेत ए, उस पर दिया जाता है लीज पे एक साल के लिए, उसमें हाँ हाँ नौ दस बीघा ज़मीन है उस हाँ।
अच्छा, तो माने ए, यहाँ आश्रम के नाम में खेत भी है, नौ दस बीघा जमीन है। नमस्कार, जय भीम, मैं मंगलजीत और आप देख रहे हैं PRAKASH INDIA। अभी मैं मौजूद हूँ बिहार के आरा जिला के अंतर्गत nahasi ग्राम में, जो कि गड़हनी प्रखंड के अंदर आता है। और यहाँ पर माने हमारी नज़रें जो पड़ी यहाँ सबसे बड़े रविदास आश्रम की, जो कि बिहार के सबसे बड़ा रविदास आश्रम है। और जो हमारे रविदास जी समझ लीजिए कि तेरहवीं शताब्दी के लास्ट और चौदहवीं शताब्दी के शुरुआत में उनका जन्म होता है। और जो पखंडवाद है, अंधविश्वास है, जाति व्यवस्था है, उस पर उनका प्रहार होता है। इसके बाद में बहुत सारे अपने दोहे के साथ कहते हैं कि ऐसा चाहूँ राज में मिले सबन को वन, छोट बड़े सब सम बसे, रविदास रहे परसन। उसके बाद में ब्राह्मणवाद पर ऐसा हमला बोलते हैं कि ब्राह्मण मत पूजिए, होवे गुणहीन, पूजिए चरण चंडाल के जो होवे गुण प्रवीण। तो इस तरह के उन्होंने बातें कहकर ब्राह्मणवाद में समझ लीजिए कि उस समय जो हमारा समाज गुलाम था, फिर भी अपनी आवाज़ों से, क्रांतिकारी आवाज़ों से उन्होंने जो सच्चाई है, सच्चाई लाने की बात कही। इसके साथ साथ उनको संत शिरोमणि की उपाधि भी दी गई और उपाधि देने वालों में आप लोग जानते ही हैं साहेब कबीर जी को उन्होंने उनकी उपाधि दी, तो गुरु कबीर जी ने उनको उपाधि दी और उस उपाधि से आज लोग हम लोग उनको जानते हैं। तो इसके बारे में जो आप आश्रम देख रहे हैं, रविदास आश्रम, ग्राम nahasi bhojpur, निर्माता स्वर्गीय एन रामदास, स्थापित सन 1914 ईस्वी, जीर्णोद्धार नौ नौ उन्नीस सौ अंठानवे। तो इसके बाद में हम अंदर की बातें जो लोग हैं वहाँ पर उनसे जुड़े हैं उनसे सवाल करेंगे कि क्या कारण है कि अभी इस तरह सा माने दिखाई दे रहा है, अभी तक पूरा बनकर तैयार भी नहीं है। तो हम चाहेंगे हमारे शैलेश जी से कि आप चले और दिखाने की कोशिश कीजिए कि किस तरह से माने यहाँ का विकास हुआ है और जो बचा खुचा है, बचा खुचा क्या है, बड़ा सा भी नहीं, बहुत ज़्यादा। तो यही कारण है कि क्या कारण है कि माने इसको बनने में इतना समय लग रहा है और क्यों अभी तक समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं एक तरफ पे राम मंदिर का बड़ा कईयों हजार लाख करोड़ में बना दिया जाता है और यहाँ पर एक करोड़ रुपया खर्चा करने के लिए, एक लाख खर्चा करने के लिए सोचना पड़ता है। तो हमारे साथ कुछ लोग होंगे, उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे अपना परिचय बताइए सबसे पहले।
मेरा नाम है उमा शंकर कुमार, ग्राम nahasi के निवासी हैं हम।
आप यहीं के निवासी हैं।
हाँ जी।
तो ये रविदास आश्रम जो है अभी तक क्या कारण है कि अभी तक बना नहीं है?
सबसे बड़ी मनी का प्रॉब्लम है, सबसे बड़ा यही प्रॉब्लम है।
मनी का प्रॉब्लम है।
हमारे यहाँ आश्रम में कई नेता विधायक आए, मंत्री लोग आए, वहाँ बीस अथी करके गए कि हम ये बनवा देंगे वो बनवा देंगे, लेकिन आज तक कोई दोबारा आए नहीं।
हम्म।
वहाँ बोला, हाँ, वादा दे के चले जाते हैं।
खाली वादा देकर चला गया,
हम लोग का विधायक प्रभुनाथ जी बने, शिवेश राम बने, ए, मनोज मंजिल बने, तीनों लोग आए, लेकिन कुछ वादा कर कर के चले गए।
हम्म। सिर्फ वादा
फिर ये बीजेपी का वो जनक चमार जी आए, वो भी यहाँ बोल के गए कि हम चौदह लाख रुपया देंगे मंदिर बनाने के लिए, अगर ज़्यादा इसके लिए रकम चाहिए तो ट्रस्ट आप लोग कराइए, तब हम ज़्यादा रकम देंगे, और नहीं तो अभी उतना ट्रस्ट नहीं बन पा रहा है जब तक हम चौदह लाख रुपया घोषणा करके यहाँ से चले गए, लेकिन फिर वापस वो आए नहीं और ना पैसा का कुछ व्यवस्था किए।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हम्म। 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 हम्म।
फिर इसके बाद सुरेंद्र राम जी माननीय मंत्री जी है, अभी राजद से थे वो, वो भी आए, वो भी बहुत कुछ बोल के गए कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन वो भी नहीं आज तक कुछ किए, कुछ खबर नहीं आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए जो कमेटी का विकास हो रहा है यहाँ, जो भी खेत से आमदनी हो रहा है वही मठ आश्रम में लगाया जा रहा है, कुछ चंदा चुटकी से लगाया जा रहा है।
हम्म। माने खेत से आमदनी हो रहा है, इसका मतलब?
वही जैसे खेत, ए, उस पर दिया जाता है लीज पे एक साल के लिए, उसमें हाँ हाँ नौ दस बीघा ज़मीन है उस, हाँ उससे जो भी प्रॉफिट होता है आश्रम में लगाया जाता है।
अच्छा, तो माने यहाँ आश्रम के नाम में खेत भी है, नौ दस बीघा जमीन है।
साधु जी हैं उनको खाना के लिए रखा जाता है कुछ, बाकी जैसे कुछ प्रोग्राम होता है आश्रम के, रविदास जयंती हो गया, ये सब में खर्चा कुछ किया जा किया जाता है, बाकी कुछ बचता है तो ये थोड़ा बहुत मंदिर में लगाए हैं, एक मंजिल तक बना है, अब ऊपर आगे पैसा के वजह से काम रुक गया है।
हाँ हाँ हाँ। माने उसको खर्चा किया जाता है। हाँ। कि काम चल रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों को, हमको शायद नहीं लगता है कि बिहार में दस बीघा का माने कोई ऐसा आश्रम होगा, दस बीघा में फैला कोई आश्रम होगा, समझ लीजिए। तो मैं कहना चाहता हूं कि ये बिहार का सबसे पहला ऐसा आश्रम है जो दस से बारह बीघा में फैला हुआ है। हम चाहेंगे कि आप दिखाने की कोशिश करेंगे।
देखिए ये आगे देखिए, ये बगीचा है, बगीचा के पास जितना ज़मीन है वहाँ से लम वहाँ मेन रोड से लेकर उधर ये सब आश्रम का ही ज़मीन है।
हाँ, वहाँ कोना से लेकर, हाँ हाँ, बताते चले दोस्तों कि जो आप मेन रोड दे, देख रहे हैं ये आरा सासाराम हाईवे है और यहाँ पर बगल में एकदम जस्ट आप देख सकते हैं कि जो गेट लगा हुआ है, द्वार है, रविदास आश्रम का द्वार है।
हाँ
और जस्ट ही माने समझ लीजिए कि ये सारी रविदास आश्रम के द्वारा एक खेत है और ये जो आप आश्रम देख रहे हैं ये अंदर का आश्रम है। इसके बाद में बाहरी भी सारी जगह माने बता रहे हैं कि जिस तरह से
ये अढ़ाई बीघा इधर है, इधर अढ़ाई बीघा ज़मीन है।
तो इधर इधर अढ़ाई बीघा जमीन है।
हाँ सब मेन रोड पे है देखिए।
हाँ हाँ, इसके बाद में
इसके बाद फिर वो साइड में स्कूल के पीछे स्कूल है।
स्कूल इसी में है।
हाँ आश्रम का ही ज़मीन में स्कूल है।
हाँ हाँ।
फिर इसके बाद ये साइड में इधर एक प्लांट बना था, लीज पे दिया गया था वो।
हम्म। तो देख सकते हैं कि जो बहुत पहले प्लांट जैसा कुछ खंडहर खंडहर जैसा आप लोग देख रहे हैं, तो वहाँ पर प्लांट बना हुआ था और प्लांट ख़त्म हो गया अभी फ़िलहाल, और वो भी ज़मीन जो है आश्रम का ही है।
उधर भी, हाँ उधर भी अढ़ाई बीघा ज़मीन है, आश्रम का ही है। उधर अढ़ाई बीघा है।
हम्म
फिर ये आश्रम के पीछे ज़मीन है दो बीघा है।
हम्म। तो आपको दिखाने की कोशिश करेंगे और चलिए हम चाहेंगे कि उधर हम चलकर देखें कि कितना आश्रम का ज़मीन है कितना नहीं है। आप अभी तक आप लोगों ने देखा कि जिस तरह से बताया गया, और बगल में जो आपको बताते चले कि जो आप देख रहे हैं ये पोखरा भी है, बनाया गया है, आश्रम का भी ये ज़मीन है।
ये, ये भी आश्रम का ही ज़मीन है।
और
यहाँ पे एक हॉस्पिटल था, यहीं पे हॉस्पिटल एक था।
कहाँ पर? यहाँ पर।
हाँ हाँ यहीं पे हॉस्पिटल था। इसको यहाँ से हटा करके पहले गड़हनी गया, गड़हनी से उसको भेज दिया गया आरा, उसको आरा में शिफ्ट कर दिया है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ
हम लोग कई बार मांग किए कि हमारा जो गांव का हॉस्पिटल था इसको यहाँ ले करके आइए। कितना मंत्री लोग आए, हम मंत्री लोग से भी, भी हम लोग बोले थे, लेकिन मंत्री लोग भी बोले कि ठीक है हम कोशिश करेंगे लाने के लिए, लेकिन कोई उसमें अथी नहीं किया।
हाँ। क्या चीज़ का हॉस्पिटल था?
यही जैसे गड़हनी में है छोटा सा हॉस्पिटल, हर चीज़ का यहाँ इलाज होता था, बहुत बढ़िया बढ़िया यहाँ डॉक्टर आते थे पहले, लेकिन लेके चला गया।
हाँ। हम्म हम्म
अब तो गड़हनी इतना दूर है हम लोग के गांव से, मर दिक्कत होता है जाने आने में।
दिक्कत होता है। हाँ, वो गड़हनी से आरा भी चला गया।
और वो गड़हनी से उसको आरा भेज दिया, आरा में जा कर के उसको बड़ा बना दिया है।
हम्म तो अंदर की जो तस्वीरें हैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जो आश्रम है, और समझ लीजिए कि बहुत बड़ा आश्रम आपको जिस तरह से पता चला कि 10 से 12 बीघा है, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा ये आश्रम है। अभी फ़िलहाल जो देख रहे हैं कि ये कुआं भी है जो बहुत पहले का होगा, सौ साल, दो सौ, सौ साल पहले का ये कुआं होगा। और इसके साथ साथ आप स्नान घर देख सकते हैं, जो भी टॉयलेट है, जहाँ लोग यहाँ रहते हैं, साधु जी रहते हैं उनके लिए। इसके बाद में समझ लीजिए एक सूखा पड़ा हुआ है। और इसके बाद में देख सकते हैं कि जो फुलवारी लगा हुआ है, फूल लगा हुआ है, और कहीं ना कहीं खंडहर जैसा लग रहा है, कहीं ना कहीं मनी प्रॉब्लम स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर मनी प्रॉब्लम है। इसके साथ आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि जो आ, ये जो रविदास जी का मंदिर बनाया जा रहा है, मंदिर बन रहा है ना, तो जो रविदास जी का मंदिर बनाया जा रहा है उसका सीढ़िया है, और ऊपर से चलकर आपको दिखाते हैं कि किस तरह से माने कितना अभी आगे ज़मीनें हैं, उनको आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो ये सीढ़ियाँ है, अब देख सकते हैं सीढ़ियों का दशा क्या है। अभी स्थिति ये है कि पैसा का कमी है, जिसके वजह से आप ये स्थिति देख पा रहे हैं। और कहीं ना कहीं लोग वादा कर रहे हैं लेकिन वादा निभा नहीं रहे हैं। अभी हम लोग फर्स्ट फ्लोर पर हैं, जहां पर रविदास जी का यहां पर आप देख रहे हैं जो सिंगल रड है, वहां पर प्रतिमा उनका बैठाना है, समझ लीजिए। इसके बाद में देख सकते हैं बहुत माने बेहतरीन तरीका से समझ लीजिए कि जो कहा जाता है भूकंप रोधी, तो वो माने मकान बनाया जा रहा है, मंदिर बनाया जा रहा है। वो देख सके कि कितना बड़ा, कितना लमसम होगा एम एम का,
सोलह एम एम बीस एम एम का रड लग रहा है इसमें।
तो लम समझिए कि 20 एम एम का ये, बीस नहीं हमको शायद ज़्यादा लग रहा है। इसके बाद में बहुत माने बेहतरीन तरीके से 2 4 6 8 करके बहुत बड़ा पिलर दिया गया है और नीचे भी क्रमशः गलाया गया है। और इसके बाद में आप हाथी पाँव गलाया गया है ताकि
हाथी पाँव हाथी पाँव गलाया गया है। हाँ ताकि कोई भूकंप चाहे कोई वैसा समस्या आए तो गिरे ना मंदिर।
हम्म, हम्म,
लेकिन यहाँ तो कोई भूकंप आता नहीं है, लेकिन फिर भी अपना मजबूती जब मंदिर खर्चा हो रहा है बढ़िया सा मंदिर कम से कम इसमें कई लाख रुपए इंजीनियर बताया था कि लगेगा, इसलिए हाथी पाँव गलाया गया था इसमें।
हाँ, लेकिन हाँ हाँ हम्म, हाँ अच्छे बताइए कि कहाँ से इधर, हाँ कहाँ से कहाँ आए हैं ज़मीन?
ये देखिए ये पेड़ है, पेड़ के सामने से यहाँ तक एकदम पूरा आश्रम का ही ज़मीन है।
हाँ हाँ
फिर इसके बगल में है, उधर भी आश्रम का ही ज़मीन है।
हम्म, हाँ हाँ आ इधर
इधर वो वाला तो नहीं है, ये वाला जितना है आर के पास से एकदम सीधा वहाँ तक है पेड़ के पास।
हम्म
फिर उधर दो टोपनी माने दस कट्ठा उधर है।
हम्म अच्छा अच्छा, मैं टोटल
फिर टोटल माने दस बीघा है।
हाँ, और उधर जो प्लांट उस समय आप लोग को दिखाए थे कि जो, जो इधर प्लांट है, प्लांट अभी जो कवर गया है वो लीज पर था, वो पैसा वो लोग दिए।
हाँ हाँ
इसके बाद में और समझिए कि माने काफ़ी दूर तक ये ज़मीनें हैं। स्पष्ट आप लोग माने जान सकते हैं कि जब 10-12 बीघा ज़मीन है तो थोड़ा सा नहीं होता है। और इसका पूरा रोड मैप आपको बताएं कि किस तरह से अभी और आगे लोग हैं उनसे बात करने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या कारण है कि लोग वादा दे रहे हैं लेकिन निभा नहीं रहे हैं। और इतना पुराना माने ये मंदिर है, रविदास आश्रम है, अभी तक क्यों नहीं बन पाया है। तो बहुत सारी बातें भी होगी, आप लोग साथ बने रहिए और देखिए कि क्या कारण है। और अंदर की आपको दिखाने की कोशिश करेंगे जो सारी चीज़ें हैं, क्या क्या चीज़ें इसमें देखने को। आश्रम के अंदर में आ चुके हैं और हमारे साथ बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग हैं और इनसे बात करने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या कारण है कि इतना दिनों के बावजूद माने इतना दिन बीत गया और फर्स्ट फ्लोर तक इसका निर्माण कार्य रुका हुआ है। और आप जो ये भी देख रहे हैं कि किस तरह से खंडहर बना हुआ है, इस पर क्या कारण है कि अभी तक काम नहीं हो पा रहा है?
आर्थिक कारण के वजह से इस, इस मंदिर का निर्माण नहीं हो रहा है, क्योंकि आश्रम में पैसा तो है नहीं, आम जनता से पैसा ले ले करके चंदा के रूप में ले करके आते हैं, जितना इकट्ठा होता है फिर हम काम लगाते हैं, उसको विकास करते हैं।
हम्म, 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 बस
अभी भी प्रयत्न यही है कि हम लोग गांव-गांव से चंदा लाएं और इस मंदिर का निर्माण करें और संत रविदास जी का मूर्ति का स्थापना करें।
सरकार तो आ, सबसे पहले अपना परिचय फिर दे दीजिए।
मेरा नाम कन्हैया लाल है, मैं इस आश्रम का अध्यक्ष हूँ।
अच्छा, आप अध्यक्ष हैं।
जी।
सरकार तो राम मंदिर बना रही है, तो रविदास आश्रम अभी ऐसा क्यों पड़ा हुआ है?
जी। इसलिए कि हम लोग में अभी बहुत कमजोरी है।
हाँ।
राम जो है कि नहीं सबके हैं, लेकिन रविदास केवल हम लोग का है, इसलिए हम लोग का विकास नहीं हो रहा है।
हम्म, हम्म, अच्छा।
और चंदा भी हम लोग करते हैं तो उन लोग के पास हम लोग नहीं जा पाते हैं।
हम्म, हम्म। तो रविदास जी तो सबके लिए है ना, जो जाति व्यवस्था है उनको माने करारा उस पर हमला किए हैं, तो एक थोड़े ना कि सिर्फ चमार जाति में पैदा हुए तो।
वो हाँ हाँ हाँ, नहीं तो हम लोग तो मानते हैं ना, लेकिन और अदर कास्ट तो मानता नहीं है।
हम्म, हाँ,
हम ही लोग इन, इनको पूजा करते हैं, रविदास जी को, ये हमारे गुरु हैं।
हम्म, हम्म, तो आ, क्या इसका रोड मैप है मंदिर का?
तो इस रोड मैप, रोड मैप तो इसका बहुत है, माने मंदिर का पहला का पहला मंदिर का निर्माण, इसके बाद ये आपका मैरिज हॉल है,
हम्म, हाँ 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 हाँ
क्या कहला हॉस्पिटल है,
हॉस्पिटल है,
हम्म,
लाइब्रेरी है, मैरिज हॉल है, ये सब का हम लोग का रोड मैप है।
हम्म, हम्म,
लेकिन पैसे के अभाव में हम लोग नहीं कर पाते हैं।
कोचिंग सेंटर है।
प्रयास में हैं हम लोग कि इसका निर्माण हो, आगे प्रोग्रेस हो, तो हम लोग प्रयासरत हैं।
हम्म। क्या आपका परिचय हुआ?
मेरा नाम शिव कुमार राम है, मैं यहाँ से कार्यालय सचिव हैं।
अच्छा अच्छा, यहीं के निवासी हैं?
हाँ, यहीं के निवासी हूँ, यहाँ कार्यालय सचिव हूँ।
अच्छा अच्छा, जी जी। तो बाबा का कारण बा कि अभी तक माने एकर आगे बढ़ोतरी नइखे हो पावत, निर्माण नइखे होत, रुक गइल बा कार्य?
सबसे बड़का कारण बा कि पैसा के कमी बा।
पैसा के कमी बा।
जी।
इतना लोग नेता लोग बाड़न जाके हऊ मंदिर में हई मंदिर में दे दातड़न, ये में का दिक्कत बा कि माने नहीं खंजा दे पावत?
है। अब नेता लोग तो आवता कहताने कि हातना देहब आ बस एकरा बाद में
हम्म हम्म हम्म
आश्वासन दे के
घरे हाँ हाँ बस।
हम्म हम्म सोच जाता जा वादा दे के बस, माने जिससे चुनाव में लोगों का एक किया जाता है उसी तरह माने हमारे आश्रम के साथ भी हो रहा है।
हाँ हाँ हो रहा है।
तो आपका साधु जी परिचय है?
हमारा अनिल नाम है,
हम्म हम्म। आप यहाँ के
शादी में।
साधु जी हैं।
आप साधु जी हैं। तो माने क्या कारण है कि मंदिर निर्माण माने तेजी नहीं हो पा रहा है? हम्म
ये यहाँ का जो भी सदस्य है तो थोड़ा ढीला ढीला है।
हम्म हम्म। सदस्य में भी ढीला ढीला है।
हाँ, अब भी आर्थिक स्थिति भी कम है यहाँ का, लोगों का उत्सुकता नहीं है कि हम इसमें सहयोग करें।
हम्म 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 हम्म। माने ये किसका जो इतना बड़ा आश्रम है कौन दिया है? माने इतना बड़ा आश्रम कोई तो त्याग किया होगा ना?
यहाँ के गाँव में, हाँ, गांव के लोगों ने त्याग किया, साधु जी का दान दिए, फिर भी दान देते हुए पीछे हट गए।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म,
यहाँ बंजर जमीन जा उस समय नहीं हो रहा था, अब हो, हो रहा है इसमें, तो मान लीजिए कि साधु जी के खर्चे निकल रहा है।
हाँ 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 हम्म हम्म। कब इसका निर्माण कार्य स्टार्ट हुआ था इस आश्रम का?
कार्य इसका निर्माण 2022 में हुआ था।
2022।
हम शुरू में
स्टार्टिंग जो है माने जब जब यहाँ पर आश्रम नहीं हुआ था तो उस समय कब से स्टार्ट हुआ?
तो ये 1914, हाँ, यानी जब भारत गुलाम था उसी समय का यह आश्रम है, जिसमें हमारे समाज के महापुरुष कहेंगे संत शिरोमणि गुरु रविदास जी को मानने वाले लोग जो हमारे गांव के थे, उनके नाम पे अपने जमीन दिए, आश्रम बनाने का प्रयास किए।
1914। हाँ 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 उसी समय। हम्म। हाँ हाँ। हाँ। हम्म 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 हम्म, हाँ हाँ। हम्म
और हमारे समाज के पास उस समय अगर पैसा होता तो आश्रम का विकास होता, लेकिन धीरे धीरे हमारे समाज में बहुत सी जागरूकता आई।
हम्म हम्म
उस समय इसका नेव 1914 में पड़ा था, आगे बोर्ड पर देखे होंगे।
हम्म
उसके बाद धीरे धीरे हमारे घर जीवन जो हमारे दादा परदादा हुए वो लोग धीरे धीरे इस आश्रम के विकास के कार्य किए।
हम्म
इसमें स्कूल भी चलता था, हॉस्पिटल भी चलता था।
हाँ
अभी कुछ दिनों से, लगभग 20-25 बरस से इसका हालत कुछ नाजुक स्थिति में चला गया था।
हम्म
फिर से इसको शुरुआत किया गया है उन्नीस सौ दो हज़ार बाईस में, जिसमें एक भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है और इसमें बहुत से प्रोजेक्टें बैठाई जा रही है, जैसे में हॉस्पिटल है, स्कूल है, मैरिज हॉल है, शादी ब्याह होने के लिए बच्चों का पढ़ाई लिखाई है, बहुत से सीधो सोचा गया है, जिसके लिए धीरे धीरे प्रयास जारी है।
हम्म
और समाज से हम नाते हम मांग करते हैं कि इस आश्रम पूरा शाहाबाद में सबसे भव्य आश्रम है, इसके अलावा अभी तक इससे बड़ा कोई आश्रम नहीं है।
हमको लगता है कि बिहार में कहीं नहीं है।
हाँ, हो सकता है, जितना जानकारी मेरी होगी उस हिसाब से तो अभी तक तो नहीं लग रही है। अगर मैं कहूँ तो बनारस के बाद अगर बिहार में सबसे कोई बड़ा आश्रम अगर ज़मीन है तो वो nahasi आश्रम का है। तो मैं चाहूँगा देश और दुनिया से आपके चैनल के माध्यम से इस आश्रम पर भी कुछ ध्यान दिया जाए और इस आश्रम के भी विकास में आगे की कार्रवाई के लिए सहयोग राशि दिया जाए।
इस आश्रम के मेन भूमिका में कौन व्यक्ति हैं जो इतना बड़ा त्याग करके, कोई तो ऐसा खास व्यक्ति होंगे जिनके वजह से आश्रम आश्रम लग रहा है, जो भी है।
स्वर्गीय रामदास राम जो साधु जी थे, उनके मार्गदर्शन में ये आश्रम बना था।
हाँ। कहा जाता है कि यहाँ पर जगजीवन राम जी हैं, उनका भी बहुत बड़ा योगदान रहा है आश्रम।
हाँ जी, बाबू जगजीवन राम का भी बहुत बड़ा इस आश्रम में योगदान है। वो इस आश्रम के अध्यक्ष भी थे और
हाँ।
और आश्रम के बनाने में उनका भी बहुत योगदान है।
हम्म, हम्म,
जब वो जिंदा होते तो ये आश्रम बन जाता, लेकिन मरणोपरांत आश्रम नहीं बन पाया। लेकिन बनाने में और ज़मीन को जो कुछ कागजी कार्रवाई थे, उन्होंने बाबू जगजीवन राम बहुत मदद किए थे।
हाँ, अच्छा, तो जगजीवन राम जी तो नहीं रहे, लेकिन उनकी जो लड़की है मीरा कुमार, वो आती हैं कि नहीं?
जी, एक दो बार हम लोग मिले हैं दिल्ली में उनसे
हाँ।
और बोली है कि नहीं, इस आश्रम पर हमारा ध्यान है, हम इसको बनाएंगे, प्रयास में है, ध्यान में उनका है और यहाँ आई भी है। मेरे रहते हुए तो नहीं, लेकिन हमारे जो गर्जीवन बताते हैं कि नहीं वो आई हैं, तो उसके बारे में हमारे गर्जीवन बताएंगे कि कब आई।
हाँ। तो माने कब यहाँ मीरा कुमार जी आई थी? सबसे पहले ये बताइए कि जो जगजीवन राम जी थे, आप उनको देखे हैं यहाँ पर आते हुए?
खूब अच्छा था।
यहाँ पर यहाँ पर आए थे,
हाँ हाँ अनेकों बार।
अनेकों बार आए थे।
हाँ।
और उनके बाद में जब उनका देहांत हुआ तो उनकी जो पुत्री मीरा कुमार जी हैं तो वो भी आई हैं यहाँ पर।
अच्छा हम नहीं थे।
आज उस समय आप नहीं थे, आप थे उस समय?
हाँ हाँ।
नहीं, मैं भी नहीं था, लेकिन आई थी वो और आकर आश्वासन दे के चली गई थी।
हम्म, हाँ हाँ
अभी पिछले साल हमने इसके बारे में बताया तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं अवश्य एक बार आऊँगी और यथाशक्ति जो होगा वो मैं सहयोग करूँगी।
हाँ हाँ। क्योंकि बड़ा उनका योगदान है, उनके पिताजी का इसमें योगदान है, तो कहीं ना कहीं उसमें लगता है कि उनको आना चाहिए और उसमें चढ़ बढ़ के हिस्सा लेना चाहिए।
थे
जगजीवन राम जी अध्यक्ष थे, तो समझिए कि इस मठिया के अध्यक्ष भी थे वो। और फिर आपका परिचय क्या हुआ?
मेरा नाम विनोद कुमार हुआ।
आपसे ये ग्रामीण निवासी हैं आपसे?
मैं जी आश्रम का सदस्य हूँ अभी।
अच्छा अच्छा, आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि जिस तरह से हमको पता चला कि यहाँ पर बहुत सारे नेता मंत्री भी आए थे, फिर भी देख रहे हैं कि यहाँ पर विकास नहीं हो पाया, क्या कारण?
जी। कारण यही है कि देखिए, नेता मनाली का काम है झूठा आश्वासन देना।
हाँ हाँ।
यहाँ पर हमको लग रहा है कि चार पाँच को विधायक यहाँ विधानसभा विधानसभा से जीते हैं।
हाँ हाँ।
यहाँ चारों यहाँ उपस्थित हुए आश्रम में।
और रविदास समाज ले।
जी, चारों रविदास समाज का है, लेकिन जो भी आया अपना झूठा आश्वासन देकर चला गया।
हम्म हम्म हम्म
फर्स्ट में उन्नीस सौ सत्तर, दो हज़ार सत्रह की बात है, सोलह सत्रह का, उस समय थे शिवेश राम।
हम्म हाँ हाँ।
शिवेश राम यहाँ आए थे, उन्होंने बोला कि मैं अपने तरफ से इस आश्रम में रविदास मंदिर बनवा दूंगा, लेकिन देखिए कहाँ बना अभी।
हम्म हम्म
दूसरा बात हुआ प्रभुनाथ जी, वो भी यहाँ बोले कि मैं यहाँ एगो भव्य सरोवर का निर्माण करूँगा, यहाँ होता ही रह गया।
हम्म हाँ हाँ होता ही रह गया। हम्म
तीसरा अभी वर्तमान है विधायक मनोज मंजिल जी, ये भी इनको बुलाने पर भी तो आता नहीं है, लेकिन कैसे कैसे एक बार आ गए।
मनोज मंजिल जी। हम्म
आए तो उन्होंने बोला कि यहाँ मैं नहीं मंदिर बनाऊंगा नहीं मस्जिद बनाऊंगा, हमारा अभी का विकास शिक्षा का विकास होगा।
हम्म हाँ।
उन्होंने बोला कि मैं यहाँ लाइब्रेरी अपना तरफ से दूंगा, वो भी बनाते रह गए, हो गया तीन चार साल।
तो वो भी बनाते रह गए। तो जी, तो समझ लीजिए कि जितना भी हमारे पॉलिटिशियन लोग हैं वो सिर्फ अपना वोट की राजनीति करते हैं और वोट की राजनीति के साथ साथ वो अपने समाज पर उनका थोड़ा भी ध्यान नहीं है।
बताइए कि आश्रम का विकास कैसे होगा।
जिस समाज से वो आते हैं उनके समाज में जन्मे संत रविदास, जो कि बहुत बड़े महापुरुष है इस समाज के लिए अगर नज़र से देखा जाए तो, लेकिन आकर लोग वादा कर जाते हैं लेकिन उस काम को नहीं करते हैं। तो आप लोग इस जितना भी आप लोगों ने इन सब का बात सुना और बिहार के सबसे बड़ा आश्रम कहा जाए तो वो कम नहीं है। तो समझ लीजिए कि आप लोग इस पर क्या आप लोगों का प्रतिक्रिया है, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।